नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्रशासनिक अधिकारी भर्ती की। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों ये जो वैकेंसी निकली है वो है ministry of agriculture and farmer welfare में। ये एडवर्टाइजमेंट है 19 जुलाई का और जो वैकेंसी है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर और फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर की। तो दोस्तों ये है चौवन सौ ग्रेड पे की। जिस तरीके से आप देखते होंगे जो आईएएस और पीसीएस की जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो चौवन सौ ग्रेड पे से होती है, यानी कि जो क्लास वन अफसर होते हैं उनकी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो चौवन सौ ग्रेड पे की होती है। सेवन पे कमीशन में बात करें तो लेवल टेन की नौकरी है। एडवर्टाइजमेंट में देखते हैं तेईस तारीख से फॉर्म पड़ना स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि तेईस जुलाई से, और तेईस अगस्त इसकी लास्ट डेट है। एग्ज़ाम की डेट पहले से बता रखी है। ऑब्जेक्टिव टाइप परीक्षा जो इसकी टीयर वन की है वो होगी दस अक्टूबर को। वैकेंसी की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की चवालीस वैकेंसी हैं और फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर की दोस्तों इक्कीस वैकेंसी हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें इसेंशियल क्वालिफिकेशन की तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए ग्रेजुएशन होना चाहिए और मिनिमम पचपन परसेंट होना ज़रूरी है। साथ में आपके पास कंप्यूटर की वर्किंग नॉलेज भी ज़रूरी है इसमें, ठीक है। कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा है मगर आपके पास वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए। फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर के लिए भी ग्रेजुएशन है और मिनिमम पचपन परसेंट है। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं भी है तब भी जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेंटर के बारे में बात करें कि सेंटर कहाँ कहाँ रहेंगे वो इसमें लिस्ट लगी हुई है। और जो इसमें एज लिमिट की बात है वो है इक्कीस से लेकर तीस, तीस तक, ठीक है। और दोस्तों यदि आप जिस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं एस सी एस टी को या ओबीसी को, तो उसका आपको एज में रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। फ़ीस की बात करें तो टोटल फ़ीस जो है इसकी अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए वो पाँच सौ रुपये है और महिलाओं के लिए, एस सी एस टी के लिए और दिव्यांग पर्सनों के लिए ये फ़ीस है बीस रुपये। और फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर के लिए भी जो है ये फ़ीस सेम है, मगर यदि आप दोनों को अप्लाई करेंगे तो इन दोनों का योग आपसे लिया जाएगा, यानी कि एक हज़ार रुपये। इसके अलावा दोस्तों अगर आप देखेंगे कि इसका एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है वो भी इस नोटिफिकेशन में बताया गया है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जिन भी अभ्यर्थियों का इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग, अब आप देखेंगे स्कीम और सिलेबस क्या है इसका। टीयर टू जो है उसमें पेपर थ्री और पेपर फोर होगा अकाउंट ऑफिसर के लिए, और जो फाइनेंस ऑफिसर है उसके लिए अलग होगा। ये जो दोस्तों नोटिफिकेशन है ये मैं अपने टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है study with happiness, without space लिखना दोस्तों, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा।
तो दोस्तों हम देखते हैं यहाँ पर ये एग्ज़ाम सेंटर हैं, आप अपने अनुसार देख सकते हैं, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है तो हर स्टेट के अंदर इसका जो है एग्ज़ाम सेंटर बनाया गया है। तो आप अपने नियरेस्ट देख सकते हैं कि कौन सा आपके नियरेस्ट है। और ये थोड़ा सा रूल्स एंड रेगुलेशन बताए गए हैं। अब हम डायरेक्ट चलते हैं इसके एग्ज़ाम पैटर्न की ओर। एग्ज़ाम पैटर्न इसका क्या है? तो एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें दोस्तों, जो टीयर वन होगा उसमें जनरल नॉलेज होगी, जनरल इंटेलिजेंस है, अर्थमेटिक है और लैंग्वेज कंप्रहेंशन है। तो यहाँ पर आपको छूट मिली हुई है हिंदी और इंग्लिश। तो यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जिनकी इंग्लिश ज़्यादा अच्छी नहीं है वो हिंदी ऑप्ट कर सकते हैं, या जिनकी हिंदी अच्छी नहीं है वो इंग्लिश ऑप्ट करते हैं। ये काफ़ी अच्छा तरीका है। टीयर टू जो होगा दोस्तों आपका, वो होगा तीन घंटे का, और ये परीक्षा डिस्क्रिप्टिव होने वाली है। तो इसमें ऐसे अभ्यर्थी जिनका लेखन कौशल अच्छा है, जो RO ARO के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पेपर वन में आपका general awareness, development of economy, ये आप देख सकते हैं टॉपिक बताया गया है। पेपर टू जो है दोस्तों डेढ़ सौ नंबर का, वो पॉलिटी का है, constitution of India, polity and governance. Paper three की बात करें यदि हम, तो उसमें एसे राइटिंग है, दो एसे लिखने होंगे पिछहत्तर पिछहत्तर नंबर के। और पेपर फोर जो होगा वो एथिक्स का होगा, इंटीग्रिटी का होगा और एप्टीट्यूड का होगा। तो टोटल मिला के ये आपके हो गए छः सौ। और टीयर थ्री की बात करें तो इसमें इंटरव्यू होगा जो कि आपका सौ नंबर का होगा। तो दोस्तों देखा जाए तो जैसे कि आईएएस की परीक्षा होती है, प्री होता है, मेंस होता है, फिर इंटरव्यू होता है, उसी तर्ज पर यह है। मगर ये कह सकते हैं कि हाँ, उतने ज़्यादा इसके टीयर टू में इतना ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव नहीं है जितना कि आईएएस में होता है। तो ये पूरा इसका परीक्षा का पाठ्यक्रम है। और ये आप देख सकते हैं कि जो इंटरव्यू है, ये जो पर्सनैलिटी टेस्ट है, उसमें किस किस चीज़ का आपको कितना कितना वेटेज मिलने वाला है। पर्सनैलिटी के बीस नंबर हैं, वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, हाँ तो यानी कि इंटरव्यू में आपसे कंप्यूटर से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी और डेप्थ नॉलेज ऑफ आपके सब्जेक्ट पे कमांड कितनी है, इन सब चीज़ों मतलब बता रखा है कि अगर आपकी कौन सी चीज़ अच्छी है तो आपको कितने नंबर इसमें मिलने वाले हैं। और यदि आपके क्वालिफिकेशन में सिक्सटी परसेंट और उससे एबव हैं तो उसके लिए भी आपको पाँच परसेंट, पाँच नंबर जो हैं उसके दिए जाएंगे। तो ये अच्छा है कि इंटरव्यू के जो नंबर हैं उसमें भी काफ़ी पारदर्शिता है। अगर हम बात करें दोस्तों टीयर वन की, ऑब्जेक्टिव टाइप का जो है उसमें भी डिटेल में सिलेबस बता रखा है कि जनरल नॉलेज में क्या आएगा, जनरल इंटेलिजेंस में क्या आएगा और अर्थमेटिक और लैंग्वेज कंप्रहेंशन में क्या आएगा। तो लैंग्वेज में आप देख सकते हैं हिंदी और इंग्लिश जैसे कि चॉइस है, पचास क्वेश्चन इसके होने वाले हैं, वो आपके बता रखे हैं यहाँ पर। फिर है टीयर टू, टीयर टू में जो है दोस्तों पेपर वन, उसका भी सिलेबस जो है वो डिटेल में दे रखा है। बस ये है दोस्तों आपका लेखन कौशल अच्छा होना चाहिए। अभी दोस्तों ये वैकेंसी इतने सालों बाद आई है, अब फिर पता नहीं कब आए ना कब आए। बहुत सारे अभ्यर्थी इस तरीके की वैकेंसी का इंतज़ार करते हैं। और ये जो है एसे है, एसे के बारे में भी बता रखा है कि किस किस टॉपिक पे जो है ये एसे आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा टोटल इस एडवर्टाइजमेंट के बारे में। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, आगे के प्रमोशन भी बता रखे हैं कि आगे आपके क्या-क्या प्रमोशन होने हैं। यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स के बाद आप बनेंगे सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, फिर डिप्टी सेक्रेटरी या फिर चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, फिर डायरेक्टर की रैंक है या फिर C A O chief administrative officer senior grade का, जो कि लेवल थर्टीन का होगा। और जो इसका अगला प्रमोशन होगा वो होगा जॉइंट सेक्रेटरी या फिर जॉइंट डायरेक्टर एडमिन। तो ये लेवल टेन की जो है हो जाएगा, लेवल टेन नहीं ग्रेड पे टेन है इसमें। तो काफ़ी अच्छा इसका प्रमोशन का है दोस्तों। टाइम स्केल रिलेटेड है कि इतने साल की आपकी सर्विस हो जाएगी तो आपके ये प्रमोशन हो जाएंगे। पेपर आसान नहीं है, पेपर थोड़ा सा टफ है। तो आप देखिए कि क्या आप इसके लिए तैयारी करना चाहेंगे, क्योंकि इसके लिए भी ये आप मान के चलिए कि ये परीक्षा जो है जल्द संपन्न कराई जाएगी, इसमें इतना लंबा समय नहीं लगेगा जैसे कि बाकी परीक्षाओं में लगता है। तो ये पूरा जो है वैकेंसी के बारे में डिटेल है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप टेलीग्राम को तो देख ही सकते हैं, वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों कई अभ्यर्थी पूछते हैं कि क्लासेस कब से कराई जाएंगी, जो बाकी परीक्षाएं हैं, चाहे फिर वो पीईटी के लिए हो या फिर RO ARO के लिए हो। तो दोस्तों अभी कुछ समय से क्लासेस बंद हैं, मगर जो हमने अभी तक क्लासेस कराई हैं सब्जेक्ट वाइज, उन सभी के पीडीएफ आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप जो है वहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिनकी कुछ अर्जेंट क्वेरी होती है, कुछ पूछना चाहते हैं या केरियर गाइडेंस चाहते हैं, तो आप मुझसे सीधे फ़ोन पर भी बात कर सकते हैं। अभ्यर्थियों के लिए ये भी सुविधा हमने स्टार्ट कर रखी है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बताया गया है कि आप मुझसे सीधे फ़ोन पर कैसे बात कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।